Good evening my dear all students. तो स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से यूट्यूब के number one polytechnic channel RACEVA BIHAR semester में। और आज की क्लासेस में हम सभी लोग अपने आगे के बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को देखने वाले हैं। जैसा कि मैंने आप लोग को लास्ट क्लासेस में बताया था आपके टाइप्स ऑफ प्रिंटर के बारे में, डेजी व्हील प्रिंटर के बारे में मैंने बताया था एंड ड्रम प्रिंट आपका, अ, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर जो है हमने देखा था। अब आगे का क्या था आपका drum printer, chain printer, line printer, इसके बारे में हमें देखना था एंड इसके साथ हमें क्या देखना था, स्कैनर। ठीक है, आपके आगे के जो टॉपिक्स हैं वो क्या हैं, आपके स्कैनर है। तो चलिए पहले जल्दी से आप सभी लोग वीडियो को लाइक करके अपने राय बताइए कि हाँ आप लोग आज की क्लासेस को करने के लिए रेडी हैं कि नहीं हैं। अगर रेडी हैं तो वीडियो को जरूर लाइक करिए ताकि आप सभी लोगों की बातें हम तक पहुंचे कि हाँ आप सभी लोग रेडी हैं। गुड इवनिंग सभी लोगों को, good evening. Yogendra Roy king, ma'am class start ना होगा? अरे हो गई है क्लास स्टार्ट। अच्छा जी, गुड इवनिंग डियर मैम, अब आपकी तबीयत कैसी है? I think you should feel well now. जी हाँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ अंकित कुमार। चलिए तो क्लासेस को स्टार्ट किया जाए। ऑडियंस जो है वो बहुत, बहुत ही कम है, बहुत ही कम लोग जो है वो मुझे लाइव दिख रहे हैं। मेरी क्लास करते वक्त आप सभी लोग जो हैं एकदम गायब हो जाते हैं, पता नहीं कहाँ चले जाते हैं। कितनी आप लोग को नींद आती है, कितना आप लोगों को आलस लगता है आईटी की क्लासेस को करने के लिए। क्यों भाई, ऐसा क्यों है, ऐसा क्यों है बताइए। चलिए आगे करते हैं, अब क्लासेस को बढ़ाते हैं, बहुत ही कम टाइम है हमारे पास। देखिए मैंने आप लोगों को उस दिन बताया था प्रिंटर के बारे में, ठीक, और मैंने आप लोगों को ये भी बताया था कि हम लोग उस दिन जो है कि डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर के बारे में देख चुके थे। क्लियर था आप लोगों को कि डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर जो है वो आपका क्या होता है, तो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर हम लोग देख चुके थे, ठीक है। इसके अलावा और हम लोग क्या देखे थे, डेजी व्हील प्रिंटर। तो मैंने आप लोगों को डेजी व्हील प्रिंटर का क्या बताया था, इमेज मैंने आप लोग को दिखाया था, जिससे आप लोगों को डेजी व्हील प्रिंटर के सारे के सारे जो सिनेरियो है वो आपको समझ में आ चुका होगा कि जो आपका डेजी व्हील प्रिंटर है आखिरकार उसको डेजी व्हील बोला क्यों जाता था, ठीक, ये चीजें आप लोगों ने समझी होगी, ओके। इसके अलावा आपका क्या था, हमें जैसा कि मैंने आपको बताया अभी इसके पहले की क्लासेस में यूपी वालों को मैंने स्कैनर का टॉपिक जो है वो आज मैंने स्टार्ट किया है, ओके। तो स्कैनर जो है वो आपका क्या होता है, it is just opposite of a printer. It, इसका जो वर्किंग प्रिंसिपल है आपके स्कैनर का, यह आपका क्या होता है, यह आपका एकदम ही ऑपोजिट होता है किसके, आपके प्रिंटर के, ठीक है। तो अब देखिए क्या है कि यहाँ पर मैंने आप लोगों को कुछ चीजें जो है वो समझाई थी डॉट मैट्रिक्स के बारे में एकदम क्लियरली, उसका वर्किंग प्रिंसिपल हम डिस्कस करेंगे बट नॉट टुडे, क्योंकि हम जब प्रि-, हम प्रिंटर के सारे के सारे सिनेरियोज को कवर कर लेंगे, when will cover all types of printers, then we will see the type, आपका क्या उसका वर्किंग प्रिंसिपल जो है वो हम लोग देखेंगे, ठीक है। ओके, ठीक है, तो चलिए अब क्लासेस को स्टार्ट किया जाए। क्या था मैंने आप लोग को बताया था, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर मैंने आप लोग को बता दिया था, क्लियर था। अब क्या है आपका डेजी व्हील प्रिंटर जो है वो हमें देखना था, ठीक। क्या होता है डेजी व्हील प्रिंटर? पहली बात तो इसको डेजी व्हील प्रिंटर इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसकी जो स्ट्रक्चर होती है, इसका जो स्ट्रक्चर होता है वो आपका क्या एक फ्लावर की तरह होता है, क्लियर है, ठीक। क्या आपके एक फ्लावर की तरह जो है कि इसका स्ट्रक्चर होता है, ठीक ना। डेजी व्हील प्रिंटर ये आपका क्या होता है, it is a type of impact printer. ये भी आपका क्या एक इम्पैक्ट प्रिंटर का टाइप होता है जो कि आपके एक टाइम पे आपके एक कैरेक्टर को प्रिंट कराता है, but it is faster than the DMP dot matrix printer, ठीक। ये आपका उससे जो है कि क्या होता है, फास्टर होता है, और ये आपका क्या करता है, आपके एक बार में कुछ नहीं तो आपके डॉट मैट्रिक्स से जो है कि थोड़े से ज्यादा कैरेक्टर्स को क्या करता है, आपके फास्ट जो है कि आपके प्रिंट करता है। कृष्णा सेल, राधे राधे मैम, राधे राधे, ओके। इसके बारे में हम लोग देखते हैं, ठीक। जो आपका डेजी व्हील प्रिंटर होता है, पहली ये चीज है कि इसको डेजी व्हील जो है वो कहा क्यों जाता है, because of its structure of like a flower, ठीक है। और इसके हेड या इसके जो पिन है, इसके जो व्हील के जो आपके पिन होते हैं उस पे आपके करस्पॉन्डिंग कैरेक्टर्स जो है वो आपके क्या होते हैं, प्रिंटेड होते हैं, ठीक है। कहाँ पे आपके इसके फ्लावर्स के पेटल्स पर, इसके जो आपके साइड के आपके जो पार्ट्स होते हैं उसको क्या बोला जाता है, उसको आपके क्या कहा जाता है, पेटल्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है, पेटल्स, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आपका क्या है, ये आपके जो प्रिंटर होते हैं ना, ये आपके वर्ड प्रोसेसिंग यानी ऑफिस में कुछ आपके लेटर्स जो आपके मतलब नॉर्मली नाइस मतलब ठीक ठाक क्वालिटी में भेजने हैं, ये आपके उनके लिए होते हैं, ठीक है। इसकी आपकी क्वालिटी जो है बेटर होती है, इसके जो आपके फॉन्ट्स ऑफ कैरेक्टर होते हैं वो क्या आसानी से चेंज किए जा सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो आपका डेजी व्हील प्रिंटर होता है उसमें कुछ नहीं तो आपके 96 कैरेक्टर्स जो है वो आपके टोटल प्रिंट होते हैं डेजी व्हील प्रिंटर पर। कितने होते हैं आपके 96 कैरेक्टर जो है वो आपके प्रिंटेड होते हैं। आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि डेजी व्हील प्रिंटर के हेड पर यानी पिन पर आपके टोटल कितने नंबर ऑफ कैरेक्टर्स होते हैं, then there are 96 characters printed on the head और पिन, ठीक, ये आपका होता है। दूसरी चीज आपकी क्या होती है कि ये आपका बेटर होता है किससे, डीएमपी से, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर से आपका फार बेटर होता है। ओके, क्यों होता है? क्योंकि आपका जो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर होता है उसमें आपके क्या होते हैं, होल्स होते हैं, ठीक, जिसमें से आपका फिजिकली डायरेक्ट कांटेक्ट ना हो पाने की वजह से उसकी क्वालिटी जो है, कभी-कभी क्या होता है कि वो आपका पेपर से कांटेक्ट कर पाता है, कभी-कभी नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से उसकी जो क्वालिटी है वो एज इट इज नहीं आती जैसी आनी चाहिए, ठीक, ये चीज आपकी होती है। क्लियर है? <coughs> ये क्या होता है आपका, daisy wheel printer is an impact printer, as is an impact printer. कब हुआ था ये आपका इन्वेंशन? इसका 1970 में हुआ था बाय एंड्रयू गैबर, ठीक है, by Andrew Gaber. Daisy wheel को जो है कि इन्वेंटेड इन 1970, ठीक, बाय एंड्रयू गैबर, ठीक है, एंड्रयू गैबर के द्वारा जो है कि आपके डेजी व्हील प्रिंटर को क्या किया गया था, 1970 में आपका लाया गया था, ठीक। ये आपका क्या करता है, ये आपका पिन करने के लिए यानी आपके प्रिंट करने के लिए इट रोटेट्स। ये आपका क्या करता है, आपका एक, क्योंकि व्हील है, ठीक है, it is like a wheel, क्योंकि ये आपका व्हील है, इट इसीलिए आपका क्या करता है, ये आपका रोटेट होता है अपनी एक जगह पे, और जो इसके साइड साइड में छपे हुए कैरेक्टर्स होते हैं ना, it get to the contact with the paper and then it prints all the characters while it is rotating. जब ये रोटेट होता रहता है तो वो उसके क्या कैरेक्टर्स को क्या करता जाता है, आपके प्रिंट करता जाता है, ठीक है। देखिए क्या होता है, to print the character the wheel is rotated until the character is printed, ठीक है। जब तक आपका कैरेक्टर प्रिंट नहीं हो जाता तब तक ये आपका क्या व्हील की तरह चक्र की तरह घूमता रहता है, इतने चक्कर लगाता है जब तक आपका राइट कैरेक्टर सही तरीके से प्रिंट ना हो जाए, ठीक है। ये चीज आपका होता है क्या, डेजी व्हील का काम, ठीक है। To print the wheel is rotated, the wheel is rotated until the rotated until the right character is Until the right character is printed, ठीक है, कैरेक्टर इज प्रिंटेड। जब तक आपका सही कैरेक्टर प्रिंट ना हो जाए तब तक आपकी जो व्हील है वो आपकी क्या करती रहती है, वो आपकी प्रिंट होती रहती है, ठीक है ना। ये आपका रहता है क्या, आ, एक चीज इसमें और है कि आपके प्रिंट होने से पहले, आपके प्रिंट होने से पहले एक चीज आपकी और होती है कि आपकी व्हील तब तक रोटेट करती रहेगी जब तक जो कैरेक्टर के फेसेस है ना वो आपके पेपर पर हैमर या स्ट्राइक करके पूरे तरीके से छप ना जाए, ठीक है। क्योंकि हम सभी को पता है कि ये आपका क्या है, it is your impact printer, so hammering and striking is a normal thing. यहाँ पर आपका क्या होगा, हैमर और स्ट्राइक बिना हुए आपका प्रिंटिंग चीजें वाली, मतलब जो आपकी प्रिंटिंग है वो आपकी नहीं हो सकती है, ठीक है। मैम फंस रहा है बहुत, मैम वीडियो फंस रहा है, वीडियो क्यों फंस रहा है, नेटवर्क तो बिल्कुल सही है, नेटवर्क तो आपका बिल्कुल सही है, देन ये क्यों फंस रहा है, क्या बात है। <coughs> ठीक है, अब यहाँ पे क्या है देखिए, in daisy wheel printer, in daisy wheel printer there are 96 character printed on the head और पिन, ठीक है। In daisy wheel printer there are 96 characters, ठीक है, देयर आर 96 कैरेक्टर्स। ये क्या होता है आपका, सिंपली ये डॉट मैट्रिक्स की ही तरह काम करता है, लेकिन इसमें आपके क्या इस तरीके से आपके इतने, और ये जो आपका पिन है ना इसके हेड पर आपके जो कैरेक्टर्स होते हैं वो आपके प्रिंटेड होते हैं, कैपिटल लेटर से लेके स्मॉल लेटर से लेकर के नंबर से लेकर के सब कुछ आपका यहाँ प्रिंटेड रहता है। तो जब वो आपका प्रिंटेड रहता है तो उसमें आपकी प्रिंटिंग करने की जो चीजें होती है वो आपकी आसान हो जाती हैं और अच्छे से हो पाती हैं, ये चीजें आपकी होती हैं, ठीक। तो यहाँ पे क्या है कि जो आपका डेजी व्हील प्रिंटर है ये आप इसमें क्या कर सकते हो, आप इसमें अलग-अलग अलग मतलब अगर आप चाहो स्मॉल लेटर में प्रिंट कराना, जैसे आप चाहते हो कि आपका कोई चीज ना ऐसे लिखा हो, ठीक है, अगर आप चाहते हो कि आपका जो नेम हो वो आपका कुछ इस तरीके से लिखा हो, ठीक, ये क्या है आपका, ये आप, आप चाहते हो स्मॉल लेटर में लिखवाना तो बहुत सिंपल है। आप क्या, आप डेजी व्हील के जो स्मॉल लेटर्स वाले आपके आ, वो है, आप, वो आप उसकी तरफ उसको वहाँ पे आप क्या कराओगे, इंक लगवा करके, मतलब इंक से कांटेक्ट करवा के इंक रिबन से कांटेक्ट करवाओगे स्मॉल लेटर्स का, एंड देन तब आप क्या कराओगे, आप उसको, अ, रोटेट करवाओगे। जब आप अपने व्हील को रोटेट कराओगे तो जहाँ आपका इंक लगा रहेगा, यानी अगर आपके स्मॉल लेटर्स पे जो है कि अगर आपके इंक, इंक लगे रहेंगे तो वो स्मॉल लेटर में उसको प्रिंट करेगा। अगर आपने उसको कैपिटल लेटर पे जो है कि इंक लगवाया है तो वो आपके कैपिटल लेटर पे जो है कि रोटेट करके आपका प्रिंट करेगा, ठीक है, ये चीज आपकी होती है। तो क्या in daisy wheel printer there are 96 character. 96 character कैसे हो जाते हैं आपके, 1 2 3 4 5 6 7 8 ऐसे मिल करके, ए बी सी डी मिल करके, स्मॉल ए बी सी डी मिल करके, कुछ स्पेशल कैरेक्टर्स मिल करके, ये आपके होते हैं क्या, डेजी व्हील के आपके टोटल 96 कैरेक्टर क्या होते हैं आपके प्रिंटेड होते हैं। In daisy wheel printer there are 96 character printed on the head और पिंस ऑफ द प्रिंटर, ठीक है, प्रिंटेड ऑन द हेड और pins on the top of printer, ठीक है, आपके प्रिंटेड होते हैं। अब आपके डेजी व्हील प्रिंटर के आपका अगर बात किया जाए तो डेजी व्हील प्रिंटर जो है ये आपका प्रोड्यूस कर सकता है 3000 कैरेक्टर्स पर मिनट। क्या कर सकता है, 3000 कैरेक्टर्स पर मिनट ये आपका प्रिंट कर सकता है। Okay, daisy wheel printer can produce, printer can produce 3000 character पर मिनट। सोचिए 3000 कैरेक्टर पर मिनट ये आपका कर सकता है, क्योंकि इसके 96 कैरेक्टर तो आराम से होते, तो अगर इसको आपके एक, अगर आपके इसको रोटेट करते चला जाए, रोटेट करते चला जाए, रोटेट करते, तो सोचो एक मिनट में जितनी तेजी से फास्ट घूमेगा उतने कैरेक्टर्स को आपके प्रिंट करेगा, सोच लो। इसी वजह से it is far better than DMP, ठीक है। Daisy wheel printer can produce 3000 character पर मिनट, ठीक है, पर मिनट ये आपका होता है, ठीक। अब इसकी अगर आप लोग बात करते हो तो क्या होता है, ये आपका सस्ता होता है, बहुत आसान होता है इसको मेंटेन करना, ठीक है, लो मेंटेनेंस होता है, लो कॉस्ट होता है। इसकी आपकी क्या होती है, इसकी आपकी क्वालिटी जो है वो आपकी बेटर होती है। सबसे बड़ी बात डीएमपी से आपका बहुत आसान होता है। जो आपका डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है ना, ये आपके फैक्ट्रीज या फिर होता है ना बल्क ऑफ, बल्क ऑफ मतलब यानी बंडल्स ऑफ अगर आपके वर्क है तो ये उसके लिए आपका बहुत फायदेमंद होता है, बहुत ही ज्यादा, ठीक। वीडियो बफरिंग हो रहा है, stream is continuously stucking, network सही कीजिए मैम प्लीज।
चलिए आगे देखते हैं अब, ठीक है। Head lying on a wheel, ठीक है, head lying on a wheel and pins corresponding to characters are like a petals of daisy, which is why it is called daisy wheel printer, ठीक है। इसे डेजी व्हील प्रिंटर क्यों कहते हैं? इसे डेजी व्हील इसके पेटल्स यानी कि इसके फ्लावर पेटल्स के स्ट्रक्चर की वजह से कहते हैं, पेटल्स के स्ट्रक्चर की वजह से कहते हैं, ठीक है, की वजह से कहते हैं, ठीक है। ये आपका रीजन है इसको डेजी व्हील बुलाने का, क्योंकि एक तो ये आपका डेजी का मतलब क्या होता है, डेजी कितने लोग ऑसवाल्ड देखते थे, ऑसवाल्ड कितने लोग देखते थे बचपन में, तो जो लोग ऑसवाल्ड देखते थे ना वो जान जाएँगे कि डेजी की स्ट्रक्चर कैसी होती थी। और इसके जो पेटल्स होते थे ना, पेटल्स किसको कहा जाता है, ये जो आपके होते हैं ना इस तरीके से जो फूल गए रहते हैं तो इसको पेटल्स बोला जाता है, ठीक है। तो इसका स्ट्रक्चर इस तरीके से कुछ गया था, इस वजह से इसको क्या बोला गया था, पेटल्स बोला गया था, ठीक है। और ये जो आपके पेटल्स थे ये आपके क्या, इसके साइड साइड पे इसके हेड पर कैरेक्टर्स जो हैं वो आपके प्रिंटेड होते थे, जिसकी वजह से इसका नाम डेजी व्हील पड़ा था, ठीक है। एक मिनट में आपके 3000 कैरेक्टर्स को क्या कर सकता है आपका ये प्रिंट कर सकता है। दूसरी चीज आपकी इसके बारे में क्या है कि ये आपका क्या होता है, आपके इसके 96 कैरेक्टर्स जो है वो आपके इसके हेड पर प्रिंटेड होते हैं। क्लियर है ये चीज समझ में आ गया आप लोगों को? ये चीज समझ में आ गई आप लोगों को? मैम वीडियो फंस रहा है क्या? अभी भी वीडियो फंस रहा है आपका? वीडियो क्या अभी भी फंस रहा है? ठीक है, अब चलिए यहाँ पे देखते हैं जो डेजी व्हील है, डेजी व्हील के कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीजें जो है वो हम लोग देख लेते हैं। डेजी व्हील का क्या है कि <clears throat> daisy wheel printers normally ranged between, wheel printers normally ranged between कितने, 10 से लेकर के, ठीक है ना, 10 से 75 कैरेक्टर्स पर सेकेंड इसके होते हैं। सोचिए बाप रे, सोचिए 10 से 75 कैरेक्टर्स पर सेकेंड इसकी रेंज होती है डेजी व्हील की। ये बहुत ही आपकी बड़ी बात है, डॉट मैट्रिक्स की अपेक्षा ये आपका क्या है, ये आपका बहुत ही फास्ट काम करता है, ठीक है, ये चीज आप लोग जान लीजिए। ओके, अब इसके आपके अगर बात की जाए, अगर आपकी इसके एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस आपके क्या थे, तो इसके जो एडवांटेजेस थे क्या था आपका, ये more reliable than DMP. Okay, more reliable than DMP, इसका मतलब क्या, आपका ज्यादा फायदा किसमें था आपका, आपके डेजी व्हील में था। ये नहीं कि एक सुई की तरह डॉट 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 करके पहले कैरेक्टर बनाया, ऐसे ऐसे करके पहले एक कैरेक्टर बनाया, फिर ऐसे ऐसे करके एक कैरेक्टर बनाया, फिर ऐसे करके, मतलब डॉट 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 करके एक कैरेक्टर बनाने में जिंदगी खत्म। ऐसा नहीं करना है हमें। क्या करना है, हमें वो वाली जिंदगी नहीं जीनी है, क्या कहा जाता है उसको, जिसमें आ, कमाते कमाते क्या गिलहरी के सारे दांत जो है वो चले गए, बेचारी अखरोट भी नहीं खा पाई। तो वो काम नहीं करना है हमें। हमें क्या चाहिए, कमाते कमाते अखरोट खाना है हमें, ठीक है, कमाते कमाते हमें सब कुछ करना है, मतलब ऑन टाइम हमें सब कुछ चाहिए, ठीक। तो ये क्या है आपका डेजी व्हील प्रिंटर, आप लोग देख सकते हैं इसके एडवांटेजेस आपके क्या क्या हैं। पहली चीज क्या थी आपका ये, ठीक है, cheap cost and easy to maintain, and easy to maintain, ठीक है। दूसरी चीज का एडवांटेज आपका क्या है, बेटर क्वालिटी। क्या है इसमें आपकी बेटर क्वालिटी है रेदर देन डीएमपी, ठीक है। एक और इसकी जो आपकी बात है वो आपकी क्या है, एडवांटेजेस में ही अभी हम लोग चल रहे हैं, ठीक है, कहाँ चल रहे हैं, एडवांटेजेस में ही अभी भी। एडवांटेजेस आपके क्या क्या हैं इसके, देखिए बात की जाए तो मोर रिलायबल देन डीएमपी, आपका ज्यादा विश्वसनीय है ये डीएमपी से ज्यादा, यानी कि डॉट मैट्रिक्स से ज्यादा, ठीक है। डॉट मैट्रिक्स से ज्यादा आपका रिलायबल जो माना जा रहा है वो किसको माना जा रहा है, आपके डेजी व्हील को माना जा रहा है, ओके। और इसमें आपकी क्या चीजें हैं, ठीक, ये आपका क्या करता है, आपका इसका मेंटेनेंस जो है वो आपका लो है। It can create a carbon copies, ठीक है, it can create a carbon copies, ठीक। It is faster than DMP. क्या है ये आपका? फास्टर देन डीएमपी, ठीक है। डीएमपी से जो है कि आपका फास्ट काम करता है, ओके। और इसमें जो आपकी सबसे बड़ी बात है वो आपकी यही ही है कि इसकी जो कॉस्टिंग है ये आपकी क्या है, लो है, चीप कॉस्ट है, ठीक है, लो कॉस्ट है एंड इजी टू मेंटेन है, ठीक है। लो मेंटेनेंस लो कॉस्ट, मतलब बहुत पैसा नहीं लगता है आपका ये, low maintenance and low cost, कम पैसे में आराम से, कम लागत में आप इसको आराम से मेंटेन कर सकते हो, ठीक है, ये इसकी खासियत है आपकी, ठीक। ये हमने इसके एडवांटेजेस देखे। अब अगर इसके डिसएडवांटेजेस की अगर हम बात करें तो सबसे बड़ी बात ये क्या है, आवाज बहुत करता है। क्या है ये? आवाज बहुत करता है, बहुत हल्ला मचाता है, बहुत परेशान करता है, मतलब सर में दर्द हो जाए, जैसे सिलाई मशीन दिन भर चलती रहे और उसमें अगर आपकी ग्रीस ना लगाया जाए, तेल ना लगाया जाए, तो कैसे वो एकदम कर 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 ऐसी आवाज होती है कि एकदम एक टाइम के बाद उससे सर में दर्द होने लगता है। वही चीज इसमें है, क्या आपका नॉइजी है, बहुत शोर करता है, ठीक है, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट आपका इसमें क्या है, ये क्या है आपका मोर एक्सपेंसिव देन डीएमपी, ठीक है, slower, more expensive than DMP, okay. अब अगर इसमें आप बात करते हो तो आप इसमें bulk and bundles of work जो है वो एक साथ नहीं करा सकते। जैसे आपके डीएमपी में क्या था कि आप मतलब जितनी भी चीजें हैं आप लोग आसानी से उसमें क्या करा सकते थे, बंडल्स ऑफ वर्क जो है वो आप करा सकते थे। बंडल्स ऑफ वर्क का मतलब क्या कि अगर आप चाहते हो एक साथ अगर आपकी एक कोई बुक प्रिंटिंग हो जाए तो वो आपका काम वहां पे, वो भी सिर्फ एक बुक नहीं, एक साथ आपके कई सारे बुक की प्रिंटिंग जो है वो आपके डीएमपी में हो सकती थी, बट आपके यहाँ पर वो चीज नहीं है। ओके, नेटवर्क इशू, मैम मेरा ऐप बंद है और ऐप से आपसे को अपने करने पर पासवर्ड मांगता है बट पासवर्ड नहीं लेते हैं। यहाँ का एक नंबर है, ठीक है, बहुत ही अच्छे, मतलब कहा जाए अगर तो क्या है ना कि आप लोग RACEVA ACADEMY, ये जो देख रहे हो ना, RACEVA ACADEMY का मोबाइल ऐप जो है डाउनलोड कीजिए। पहले जितने भी लोगों ने कोर्स परचेज नहीं किया है वो, ठीक है ना, RACEVA ACADEMY का जो मोबाइल ऐप है, ठीक, और RACEVA ACADEMY का मोबाइल ऐप डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करना है, इस नंबर पर आपको कॉल करना है, ठीक है ना।
इस नंबर पर आपको क्या करना है, कॉल करना है। आप लोगों के कोर्स का ना अभी इस पे क्या चल रहा है, लूट ऑफर चल रहा है। आपको कोई भी समस्या का समाधान हो इस नंबर पर आप बस कॉल करिए कि मेरा ऐप नहीं ओपन हो रहा है या पासवर्ड मांग रहा है या कोई भी चीज है, वो आपको सोल्यूशन बताएंगे। इस नंबर पर बस आप कॉल करिए। आपके ऐप से रिलेटेड, पीडीएफ से रिलेटेड कोई भी चीज है वो आप लोग आसानी से जो है कि इस पर करवा सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर क्या है कि इस नंबर पर कॉल करके आप लोग क्या कर सकते हो, फुल कोर्स की जो है कि ज्वाइनिंग ले सकते हो। फुल कोर्स की ज्वाइनिंग चल रही है और अभी क्या है आपका नवरात्र का लूट ऑफर अभी तक वो है आपका, अभी खत्म नहीं हुआ है। आप लोग चाहो तो अभी भी जो है कि लूट ऑफर है। एंट्रेंस वालों के लिए 299 है एंड सेमेस्टर वालों के लिए आपका 499 एंड 599 जो है वो आपका प्राइस चल रहा है, ठीक। तो आप सभी लोग क्या कर सकते हो, आसानी से जो है कि आप लोग ज्वाइन कर सकते हो चाहो तो, ओके। चलिए आगे देखते हैं अब। तो हम लोगों ने किसके बारे में, डेजी व्हील प्रिंटर के बारे में हम लोगों ने देख लिया। अब हमें किसके बारे में देखना है, लाइन प्रिंटर्स के बारे में। किसके बारे में, लाइन प्रिंटर्स के बारे में हमें देखना है, ओके। क्या होता है लाइन प्रिंटर्स, कोई बताएगा? कोई बताएगा मुझे लाइन प्रिंटर्स जो है वो आपका क्या होता है? व्हाट इज लाइन प्रिंटर, इसके नाम से आप लोग को मालूम चल रहा होगा लाइन प्रिंटर जो है वो आपका क्या होता है, इसका नाम आपको बता रहा होगा, बहुत कुछ बता रहा होगा इसका नाम। देखिए जो लाइन प्रिंटर है ना, ये आपका, इसके आपको इसके नाम से मालूम चला कि जो आपका लाइन प्रिंटर है ये आपका एक टाइम में जो है कि आपका एक लाइन जो है वो प्रिंट करता है, ठीक है ना। Line printers are, line printers are, ठीक है, क्या होते हैं आपके line printers are the printers which prints only one line at a time. Line printers are the printers which only prints one line at a time, ठीक है। एक लाइन एक टाइम पर ये क्या करता है आपका प्रिंट करता है, ठीक है। एक बार में क्या आपके एक लाइन को क्या करेगा, ये आपके प्रिंट करेगा। जैसे क्या था, डॉट मैट्रिक्स आपका एक बार में एक कैरेक्टर प्रिंट करता था, ठीक है। ये आपका पूरा एक लाइन ही प्रिंट कर देगा। जैसे क्या, रोशनी इज एन एजुकेटर, ठीक है। देखो एक लाइन ये जो है आपका ये एक बार में प्रिंट कर देगा ऐसे, ठीक है। लाइन प्रिंटर का काम आपके क्या होता है, at the one time it will print your one line, ठीक है। पूरा आपके एक लाइन को, यानी आपके पूरे के पूरे वन सेंटेंस को ये क्या करेगा, प्रिंट करेगा, ठीक है। ना ही आपके कैरेक्टर को, ना ही आपके किसी चीज को, ठीक है। आपका जो भी आपकी प्रिंटिंग का काम है ये आपका एक बार में आपका एक से ज्यादा जो भी चीजें हैं ये आपका प्रिंट करे, मतलब आपके एक बार में एक लाइन को क्या करा देगा, आपका प्रिंट करा देगा। सिंपल सी बात है। जैसे कैरेक्टर का क्या था, एक बार में आपके एक कैरेक्टर को प्रिंट करा रहा है, ये आपका क्या करा रहा है, एक बार में आपके एक लाइन को प्रिंट करा रहा है, बस बात खत्म। ओके, समझ गए आप लोग इस चीज को? ये चीज आप लोगों को समझ में आई कि देखिए लाइन प्रिंटर से कैरेक्टर प्रिंटर का क्या था आपने समझा। कैरेक्टर प्रिंटर का काम क्या, देखिए इंपैक्ट प्रिंटर में दो प्रिंटर होते हैं, एक आपका कैरेक्टर प्रिंटर होता है, एक आपका क्या होता है लाइन प्रिंटर होता है। लाइन प्रिंटर में ही आपका ड्रम प्रिंटर, चेन प्रिंटर सब आता है, ठीक। क्या करता है ये आपका, जैसे कैरेक्टर प्रिंटर से मालूम होगा कि एक टाइम पर एक बार में एक कैरेक्टर प्रिंट करेगा। अगर आप इसकी बात कर रहे हो लाइन प्रिंटर के बारे में, तो ये आपका एक बार में एक टाइम पर एक लाइन जो है कि वो आपका प्रिंट करेगा, ठीक, सिंपल। और क्या, तो ये क्या है, देखिए ये आपके टू टाइप्स के होते हैं, ठीक है। अगर हम इनके अगर हम इनका क्लासिफिकेशन कर दें यहाँ पे, तो ये क्या है आपके, ये आपके टू टाइप्स के होते हैं। कौन कौन से, पहला होता है क्या आपका ड्रम प्रिंटर, ठीक, और दूसरा आपका होता है क्या यहाँ पे चेन प्रिंटर, ठीक है। अब देखिए ड्रम प्रिंटर, आपका ड्रम कैसा होता है, ड्रम जैसा, बेलन जैसा, ये रोटेट हो करते, मतलब ये आपका सर्कल में ऐसे रोटेट होते हुए बेलन की तरह से हम लोग बेलन को घुमाते हैं ना, उसी तरीके से ये आपका ऐसे ऐसे रोटेट होते हुए आपके क्या करता है, आपके किसी भी इमेज या टेक्स्ट को क्या करता है, आपके प्रिंट करता है। और ये आपका क्या बहुत ही ज्यादा जो है कि आपका अच्छा माना जाता है। आज के भी टाइम पर जो है ना, ये आपका क्या करता है, ड्रम प्रिंटर जो है ये आपका बहुत स्पीड में फास्ट होता है और एक मिनट में आपके 200 से 300 लाइन, यानी कि आपके एक मिनट में सॉरी 300 से लेके 2000 तक की जो लाइनें हैं ये आपकी प्रिंट करता है, ठीक है। लाइन प्रिंटर का आपका सिंपली जो है आपके ये काम है, ओके। तो ये क्या है आपका कि ये इसका जो शेप होता है, आप लोग नाम से देख के समझ पा रहे होगे, चेन प्रिंटर की साइज जो आपकी साइकिल की चेन होती है ना उसकी तरह होता है।
ड्रम प्रिंटर का अगर आप लोग साइज की बात करोगे, इसके शेप की बात करोगे, तो ये आपका क्या ड्रम के जैसा होता है, ठीक है। और ये आपका क्या उसी ही हिसाब से ये आपका प्रिंटिंग भी करता है, ओके। ड्रम प्रिंटर जो है ये आपका बहुत पॉपुलर था, जैसा आपका स्कैनर बहुत पॉपुलर था ना, ड्रम स्कैनर भी जो है ये आपका बहुत पॉपुलर था, ठीक उसी तरीके से आपका ड्रम प्रिंटर भी जो है वो आपका बहुत पॉपुलर था। मैं आपको बता दूँ, स्कैनर में ड्रम स्कैनर, ठीक है, सबसे ज्यादा आपका मतलब सबसे पहला स्कैनर था जो यूज किया गया था, उसका नाम था आपका ड्रम स्कैनर। इन्वेंशन ईयर उसका 1957 था, ठीक है। आपके जो आज के स्कैनर आ गए हैं ना, उससे बहुत ही अच्छे स्कैनर आपके क्या ड्रम स्कैनर को माने गए थे, क्योंकि इसके जो इमेज की क्वालिटी थी ना <coughs> स्कैन करने की, वो आपकी फार बेटर थी किसी अदर स्कैनर से। क्लियर, समझ गए आप लोग इस चीज को? क्या है कि जो ड्रम स्कैनर होता है, अ, ड्रम प्रिंटर होता है, इसके बारे में मैं पहले आप लोगों को बता दूँ कि ड्रम प्रिंटर जो है वो आपके 1 मिनट में 300 से लेके 2000 लाइंस को जो है कि आपके प्रिंट करता है, ठीक। ड्रम प्रिंटर, ठीक है। जो इसकी सबसे पहली खासियत है, इसका नाम जो है वो क्यों रखा गया था, इसके शेप के ऊपर रखा गया था। ड्रम के जैसा इसका शेप होता है, ऐसा नहीं था, वो आपके बॉक्स के अंदर ना ड्रम जैसा जो है कि आपका उसका एक आर्किटेक्चर बना होता था, ठीक है। ड्रम का क्या था आपके, ड्रम प्रिंटर जो था वो, इसका नाम ड्रम प्रिंटर का नाम जो है वो आपका क्यों रखा गया था, <clears throat> the drum printer is like a drum, ठीक है ना, the drum printer is like a, is like a drum in a shape, ठीक है, in a shape, okay. The drum printer is like a drum in a shape. अब ये आपका क्या करता था, the surface of a drum is divided into number of tracks. ये आपके नंबर ऑफ ट्रैक्स में जो था कि आपका डिवाइडेड था। The surface of drum is divided into, the surface of drum is divided into number of tracks, ठीक है, आपके नंबर ऑफ ट्रैक्स में जो है कि डिवाइडेड था। आपको किस ट्रैक पे क्या डिवाइड आपको प्रिंट कराना है ये आपका डिसाइड करता था वो क्या नंबर ऑफ ट्रैक्स, ओके, ठीक है। वो आपके नंबर ऑफ ट्रैक्स जो है वो क्या करता था, वो आपका डिसाइड करता था, ठीक है, divided into number of tracks, okay. इसमें आपकी एक चीज और क्या है, total tracks are equal to the size of the paper, okay, total tracks are equal Total tracks are equal, ठीक है, जितने भी आपके ट्रैक्स थे वो आपके इक्वल थे, ठीक है, किसमें, to the size of paper. Total tracks are equal to the size of paper, यानी आपके साइज के क्या इक्वल रहते थे, ठीक। आपको जो वाला भी पोर्शन प्रिंट कराना होता था हम लोग उस ट्रैक पर जो है वहाँ से स्टार्टिंग करवाते थे। कल मैं आपको इसकी इमेज दिखाऊँगी, देन आप लोग को जो भी कंफ्यूजन है ना वो आप लोग का क्या हो जाएगा, इसमें क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अब इसकी क्या थे, ड्रम प्रिंटर्स जो है ये आपके क्या है, बहुत फास्ट होते थे। जो इसके मेन पॉइंट्स हैं हम लोग पहले इसको देख लेते हैं कि क्या था। Drum printers are fast and can print three thou-, three hundred to two thousand characters and lines per minute, ठीक है। Drum printers are fast and can print and can print 300 to 2000 lines per minute, ठीक है। यानी एक मिनट में जो इसकी कैपेसिटी है वो आपकी क्या है, आपके 300 से लेकर के 2000 आपके लाइंस की है, ठीक है। इसमें आपका क्या होता है, अगर हम लोग बात करते हैं आपके, अ, इसके बारे में, तो ये आपका एक टाइम पर, अगर आपके पर सेकंड की अगर आपकी बात हो रही है तो ये आपका पर सेकंड 64 से लेके 96 कैरेक्टर्स को क्या करता है, आपके प्रिंट करता है पर सेकंड की अगर आप लोग बात करते हो तो। Okay, Lovely Raj, good evening ma'am, good evening Lovely. तो ये आपका क्या था, ये आपके ड्रम प्रिंटर के बारे में था, ठीक है। मैं इसके बारे में आप लोगों को कल और बताऊँगी, फिलहाल अभी मैं आप लोगों को इसके कुछ एडवांटेजेस बता दूँ। जो इसका सबसे ज्यादा मोस्ट एडवांटेज था ना, it was very high in speed, ठीक है, it was very high in speed, ठीक है। ये बहुत ज्यादा स्पीड अप, मतलब आपका बहुत ही ज्यादा स्पीड में आपका जो है कि ये वर्क करता था किसी भी काम को, ठीक है। अगर डिसएडवांटेजेस की बात की जाए तो क्या था इसके डिसएडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस आपके इसके क्या थे कि इसमें जो आप फॉन्ट्स चाहते थे ना, आप उसको चेंज नहीं कर सकते थे, ठीक है। Fonts can not be changed, fonts can not be change and it is very expensive. Fonts को आप लोग चेंज नहीं, अगर जैसे कि मैंने फॉन्ट्स का क्या होता है, जैसे एक ए मैंने ऐसे लिखा और एक ए मैंने ऐसे लिखा और एक ए जो है मैंने थोड़ा इस डिजाइन में बना करके लिखा, तो आपका क्या है कि आप इन तीनों को जो है कि अलग-अलग तरीके से, अगर आपका एक तरीके से वो प्रिंट हो गया तो वो आपके एक ही तरीके में रहेगा। और जो इसका सेकंड पॉइंट है वो क्या था, बहुत ही ये क्या महँगा आता था जो आपका ये प्रिंटर था, तो नॉर्मल रेट से ये क्या था, थोड़ा सा अपर पे था, जिसकी वजह से इसको क्या ऑफिशियली वर्क के लिए यूज़ किया जा सकता था। एक नॉर्मल आम आदमी जो है इसको अपने पर्सनल वर्क के लिए नहीं इस्तेमाल में लाता था। तो ये आपके क्या हो गए, ये आपके टोटल प्रिंटर के बारे में हो गए। अब इसके बारे में जो भी चीज़ें हैं वो कल हम लोग इमेज के थ्रू देखेंगे। अब आप लोगों की आज की क्लासेस जो है वो यही इतनी ही है। अब हम लोग मिलेंगे क्या कल के वीडियो में, कल की क्लासेस में हम लोग नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करेंगे। आई होप आप लोग को सारे के सारे टॉपिक्स अच्छे से क्लियर हो। नहीं क्लियर हो तो आप लोग उसको कमेंट सेक्शन में लीव कर सकते हैं, बता सकते हैं कि आपको कहाँ क्या प्रॉब्लम आ रही है किस टॉपिक में। तो चलिए मिलते हैं कल आप सभी लोगों से फिर से नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट आप सभी लोगों को, शुभ रात्रि।